नमस्य दोस्तों गाडी जोन में आपका स्वागत है और आज उन्यों खड़े हैं हीरो मोटर कॉम के सामने जिसका नाम है हीरो ग्लैमर और आज हम इसका फुल रिव्यू करेंगे और साथ ही बताएंगे कि इसे लेनी चाहिए कि नहीं तो आए स्टार्ट करते ये वीडियो उससे पहले सब्सक्राइब कर दिये मेरे चैनल को करके देखे सब्सक्राइब मज़ा आ जाएगा बहुत गाड़ी जोन की इस वीडियो को देखने से पहले सब्सक्राइब बटन जरूर दवाए सब्सक्राइब बटन दवाने के बाद इस बेल आइकन को दवा के अपनी नोटिफिकेशन ओन कर दे ये आपको पता चल जाए कि मैंने अपनी नए वीडियो कब ड़ने है आए स्टार सेखिल मिलेगा आपको 2007 में यह लॉंच हुआ था और अभी से यह अपनी होट सेलर पॉडिशन बना कर रखा है इरो ग्लैमर और इसमें आपको फाइफ कलर आप्शर मिल जाता है और यह है मल्टी कलर बॉड़ी ग्राफिक्स के साथ विद जैकेट फ्लैक फिनिशिंग यह आपका रेस्ट्राइक वाला फ्लैक फिनिशिंग दे रहा है हीरो और इसमें आपको रेडियेटर इंजिन मिल जाएगा बहतर माइलेज के लिए इसमें आपको डूल क्रेडिल चैसी मिल जाता है और 130 mm ड्रम ब्रिक के साथ और इसका कर्व रेट है 129 kg और ग्राउंड क्लेरेंस आपको मिलता है 150 mm हिरो ग्लाइमर में आपको चार मॉडल्स अवेलेबल है इसमें आपको ड्रम ड्रेक यह आप बेस मॉडल देख रहे हैं ऐधर की और इसके बाद आता है हिरो ग्लाइमरीक उसका लुक और स्टाइल अलग है उसमें आपको बैक में LED लाम्प मिल जाएगा और उसके बाद आता है Hero Glamour FI वो भी उसी लुक में मिलेगा लेकिन इंजिन परफॉर्मेंस और स्टाइलिज बोडी फ्रेम मिलता है उसमें परफॉर्मेंस वाइज इकोल और माइलेज भी थोड़ा जाधा देता है आई यह बैक से स्टाइट करते है और से पहले अमनों का मालीक को देख लीजे यूट्यूब चैनल गाड़ी जोन का और बैक में आपको नॉर्मल हेलोजन लैम्प बिल जाता है और यहां आपको रिफ्लेक्टर मिलता है और यह आपका इंडिकेटर लेकिन यह बहुत स्टिफ है फ्लेक्सिबल नहीं है और यह आपका नमबर प्लेट और यहां आपका मड़ फ्लाप और यह आपका red hydraulic shock absorber red का finishing दिया गया है गाड़ी की look और enhance करने के लिए sportiness बढ़ाने के लिए और यह है आपका chrome with steel का finishing के साथ silencer pipe और यह है आपका tubeless 16-18 inch इंचर alloy wheel black में drum brake मिल जाएगा आगी और पीछे दोनों में combi braking system इसमें आता है लेकिन यह combi braking system नहीं है और यह आपका two zone sitting position with more comfort cushioning section area ठेक है ठाक है seat cover लगने के बाद और cushioning कम हो जाता है गाड़ी का और यह आपका grab handle with body color और यह आपका hero का sticker और यह है आपका ASFS advanced swirl flow induction system इसमें आपको more mileage, better pickup और fuel efficiency भी गाड़ी का कम हो जाएगा इसमें आपको गाड़ी ज्यादा mileage देगी और यहाँ पर आपको कुछ hook लगाने के लिए यहाँ की हुसता है ऐसे करेंगे तो यह hook खुल जाएगा बहुत advanced system है और यह आपका साड़ी गाड़ footrest दिये गया है पेलियन के लिए और यह आपका 4-speed manual transmission और first in segment आपको carburetor engine मिल जाएगा इसमें और यह आपका fiber body यहाँ पर आपको visor दिया गया है look को और enhance करने के लिए और यह visor openable है यहाँ से आपका key slot है key slot यहाँ से आप खोल सकते है और यह आपका kick with self और यह आपका black में piston cover with hero logo के साथ और यह आपका red spark plug और यह brake और यहाँ पर आपको reflector मिलता है और यह है 13.6 liter का fuel tank जिसका mileage देता है 50 to 55 का और 740 km चल जाएगा एक बार fuel tank full करने के बाद और यहाँ आपका reserve fuel on का switch दिया गया है और यह सांदर graphics आपको red का भी option है five color option मिल जाएगा इसमें और यह आपका fake vents गाड़ी के look और enhance करने के लिए गाड़ी में बहुत सारा sporty look provide किया गया है और इसका जो glamour fi है उसमें भी बहुत सारा sporty look enhance किया गया है 2007 में launch हुई थी और अभी इस तक यह बेकरी है इसका engine बे black में है पूरा गाड़ी के look और excellent provide कर रहा है और यह इसका instrument console के बार जानते हैं और यहाँ आपका light का switch मिल जाएगा यह pass का और यह upper dipper rinkers के switch और यह आपका horn और इन भी आपका decent है और यह आपका self यह bs4 with aho model है तो इसमें light के switch नहीं मिलते हैं और यह आपका main console unit इसको आप एक बार on off करने के बाद on होने के बाद swipe up हो जाता यह full और यहाँ आपका neutral indicator यह आपका dipper का और यहाँ पे आपको trip A trip B और यह आपका fuel का और यह आपका odometer और यहाँ आपके blinker के indicators अलग-अलग place के गया है बहुत stylish instrument cluster है और overall भी look बहुत अच्छा है instrument cluster का और यह आपका key hero का genuine key और यह आपका oval shape में looking glass with body color और आपका सबसे बड़ा बात आप देखिए इसका self बहुत responsive है one touch देखिए hero कितना अच्छा ध्यान देता है अपनी गाड़ी पर friends यह आपको गाड़ी बहुत smart दिखती है और यह है आपका jacket flag strips गाड़ी overall glossy black में है और इसका head lamp है बहुत अच्छा light emit करता है broad new generation head lamp आप बोल सकते हैं यह मढगार्ड मिल जाएगा और टेलिस्ट्रोपिक suspension मिल जाता आगे में लेकिन इसका जो build quality है थोड़ा कमजोर है देखिए यह हिल रहा है नहीं पता क्यूं और यह है आपका drum brake 130 mm का Combi breaking system मिलेगा इसमें लेकिन यह Combi breaking system नहीं है kitchen with 18-inch रालो बलक्में मैं तेखी करना दो आप ißıtने मैं यह मैं जा आपकेव है क्राटर था मे, यह और यह है single cylinder air cooled 124.7 cc petrol engine जो produce करता है 10.35 newton meter of torque और 8.9 php level यह carburetor engine है और इसका mileage आपको 50 to 55 मिल जाएगा और यह fun to drive engine है और आपको hero जैसा brand more mileage less fuel efficiency और comfort with reliable motorcycle चाहिए तो आप hero glamour को ले क्योंकि यह 2007 से 2019 की journey successful complete कर चुकी है और 14 साल से market response बहुत अच्छा है मेरे वीडियो आपको कैसा लगा आएए देखते हैं JCB की खुदाई जो वहाँ चल रहा है मेरे वीडियो में और ओ भाई साब क्या खोद रहा है वे कुर्ती ले क्या बैट के देखेंगे क्या सकत करेंदे ले अच्छा अबस्पदक्षाई देखेंगे